जै शेरी राम इसी शंका के कारण में आपको देख कर भी आपके पास नहीं आया मैं बाली से बहुत डरा हुआ हूँ और भाय से सब भैभीत होते ही हैं ये हनुमान आदी वानर ही मेरी सहायक हैं और इनहीं की सहायता से अत्यंत कलेश भोगता हुआ भी जीवित हूँ ये वानर मेरे बड़े सनी ही है और सब परकार से मेरी रक्षा किया करते हैं जहां कहीं भी जाता हूँ वहीं ये मेरे साथ जाते हैं अर्थार सदा मेरे साथ ही रहते हैं हेराम मैंने अपना सब वरतान संशेप में कह दिया है मेरा जेस्ट भाई बाली मेरा शत्रू है और वह एक प्रसिद्ध प्र वानर है। उसका नाश होने से ही मेरी दुख का नाश होगा। मित्र दुखी हो यह सुखी। मित्र के लिए मित्र ही एक मात्र सहारा है। सुगریव के ये वचन सुन। शरीराम ने उनसे यह कहा। बाली के साथ तुम्हारी शतुरता किस लिए हुई। इस विशे में मुझे ठ ठीक ठीक बताओ, शिरी राम के ऐसा कहने पर सुग्रीव ने कहा, हे राम, जिस प्रकार मेरा बाली से बैर हुआ और जिस प्रकार मैं घर से निकाला गया, वह सब मैं प्रारंब से कहता हूँ, आप सुनिये, मेरी बड़े भाई बाली को मेरी पिता बहुत मानते थे, और बैर ह मोनी के पूर्व मैं भी उनहीं बहुत मानता था, कुछ दिनों के पश्चाद जब पिता जी का देहांत हुआ, तब बाली को जेस्ट समझ कर, मंत्रियों ने उसे रास सहासन पर बैठाया, बाली पिता के विस्तृत राज्य का शासन करने लगा, मैं उसके पास दास की तरह विनीद भाव से रहने लगा, कुछ समय बीतनी पर दुदुम्भी के जेस्ट एवं तिजस्वी पुत्र मायावी के साथ किसी स्त्री के पीछे बाली की शत्रुता हो गई, एक बार रात्री में जब सब लोग सो रहे थे, तब वह दानव किशकिंदा नगरी के बाहरी उस समय सोता हुआ मेरा भाई बाली उस दानव की भयंकर गर्जना को सुन, जाग उठा, और क्रोध में भर कर बड़ी तेजी से उसे मारने को घर से निकला, यद्दिपी बाली की स्त्रीयों ने और मैंने भी विनम्र भाव से उसको बहुत रोका, फिर भी वह किसी का कहना न मान कर घर से निकल ही गया, उस समय भाई प्रेम के वशीभूत होकर मैं भी उसके साथ हो लिया, इसके बाद वह असुर्थ मेरे भाई को तथा मुझको देखकर डर गया और तेजी से भागा, जब वह हम लोगों से डर कर बड़ी तेजी से भागा, तब हम दोनों भाई भी बड़ी तेजी से उसके पीछे भागे, क्योंकि उस समय चंद्रमा के उदाय होने से चांदनी छिटकी हुई थी। भागते भागते वह असुर, पिर्थवी के एक बड़े दुरगम बिल में, जिसका मुख घास फूस से ढखा हुआ था, बड़ी तेजी से घुस गया। हम दोनों भाई उस बिल के द्वार पर पहुँचकर रुख गए, अपने शत्रु को बिल में घुसा हुआ देखकर, बाली बहुत कृद्ध हुआ और क्रोधित होकर मुझसे बोला, हे सुग्रिव, जब तक मैं इस शत्रु को मार कर न लोटू, तब तक तुम यही पर खड़ रहना, बाली का वचन सुनकर मैंने उसके साथ गुफा में जाने की प्रातना के, किन्तु बाली ने मुझे अपनी चर्णों की शपत देकर, अकेली ही उस बड़ी गुफा में प्रवेश किया, जब बाली को उस गुफा में गए हुए एक वर्ष से उपर बीत गया, तब मैं मैं बाली को मरा समझा, भाई को न देख पाने के कारण मेरे मन में शंका उत्पन्न हुई, इस पर भी मैं वहां खड़ा ही रहा, बहुत दिनों के बाद उस गुफा से जाग युक्त रक्त निकला, तभी मुझे युद्ध में लगे और गरश्ती हुए असुरों का घोर हे मित्र, फिर शोक से पीडित हो और भाई को जलांजली दे कर में किशकिन्दा में लोट आया, ये दिपी मैंने बाली के मरने की बात यतन पूरवक छिपाई, फिर भी मंत्रियों को पता चल ही गई, फिर उन मंत्रियों ने मिलकर मेरा राज्य भी शेक कर दिया, और तब मै न्याय पूरवक राज्य करने लगा, फिर कुछ समय पश्चाद बाली अपनी शक्त्रू को मार कर लोट आया, मुझको रास सहासन पर बैठा देख, मारे क्रोथ के उसकी आँखे लाल हो गए, उसने मेरे मंत्रियों को पकड़ कर उनसे कठोर शब्द कहे, हे रागव, ये द मान करने के लिए मैंने बार-बार मुकुट सहित अपना सीस उसके चड़नों में रखकर उसे प्रणाम किया, और हाज जोडे में उसकी बगल में खड़ा रहा, किन्तु वह मेरे उपर प्रसन्न न हुआ, तब मैं उसकी हित कामना से उसको क्रोध में भरा देखकर उसे प्रस अब आप अपना यह बहुत सी कीलियों वाला और मनोहर छत्र और चवद जो मैंने धारण किया था, ले लीजिए, हे राम, फिर मैंने बाली से कहा, मैं उस गुफा के द्वार पर दुखी हो, एक वर्ष तक खड़ा रहा, पीछे से उस गुफा से एक बड़ी भारी रक्त की धार निकली, तब मैं अत्यंत दुखी हुआ, और एक बड़ी शिला से गुफा का द्वार बंद कर दिया, फिर वहां से मैं पुनहा, किश गिंदा मैं लोटाया, मंत्रियों और प्रजा जनों ने मुझे दुखी देखकर मेरी इच्छन न होते हुए भी, मुझे रासिहासन पर बिठा दिया, आतहा, आप इसको शमा करें, आप ही सम्मान पाने युग्य राजा हैं, मैं पहले आपका जैसा सेवक था, वैसा ही मैं सदा रहूंगा, आप इस नगर को जैसा छोड़ कर गए थे, यह वैसा ही बना हुआ है, अभी तक आपका यह राजे मेरे पास धरोहर की तरह रखा था, उसे मैं आपको लटाए देता हूँ, मेरी उपर आप क्रोधित नहों, मंत्रियों ने बरजोरी से मुझे राज सिहासन पर इसलिए बैठाया था, कि कहीं सूना राज्य देखकर कोई बैरी इसे दबाना ले, हे रागाव, जब मैं विनम्र भाव से यह सब बाली से कह रहा था, तब उसने मुझे बहुत दिकारा, और मेरे मित्रों वो मंत्रियों आदी के सामने, मुझे से बहुत बुरी बाते कहते हुए बोला, तुम सब लोग यह तो जानते हो, कि उस मायवी महा असुर ने मुझे रात्री में युद्धी के लिए ललकारा था, उसकी आवाज सुनकर मैं तुरंत राजभवन से निकला, और मेरे पीछे-पीछे मेरा यह कठोर हिर्दे भाई भी आया, तब हम दोनों उस गुफा के द्वार पर पहुँचे, जिसमें वह राक्षस छिप कया था, तब मैंने अपने इस क्रूर भाई से कहा, कि मैं इसे मार कर कि मेरा भाई तो द्वार पर ही मौजूद है, उस दुरगम गुफा में घुस गया, वहाँ जाकर उस दानब को ढूनने में ही एक साल लग गया, जब वह मुझे दिखाई पड़ा, तब मैंने सब परिवार उसको मार डाला, वत करते समय वह राक्षस ऐसा चिलाया, कि उस की चिलाहट से तथा उसके शरीर से निकले रक्त से वह गुफा भर गई, उस राक्षस को मार कर जब मैं गुफा से बाहर आने लगा, तब मैंने देखा कि गुफा का द्वार बंध है, तब मैंने सुग्रीव, सुग्रीव कहकर बार बार पकारा, किन्तु जब मुझे किसी उत्तर ना दिया, तब मुझे बड़ा दुख हुआ, अंत में मैंने अपनी लातों से उस पत्थर को तोड़ डाला, और गुफा से बाहर निकल, नगर को लौट आया, इस क्रूर सुग्रीव ने भाई प्रेम को भुला कर, राज्य पाने की लोब से मुझे गुफा में मुद्रों सहीत, सारी पृत्वी पर घुमता रहा, फिर दुखी होकर मैं इस रिश्य मुख परवत पर चला आया, क्योंकि कुछ कार्णों से बाली इस परवत पर नहीं आ सकता, हे रागव, बाली से मेरी शतुरता का जो कारण था, वह मैंने आपको सुनाया, सब लोकों के भाय दूर करने वाले, अतहां आप बाली को दंड दे कर, मुझे भी उसके भाय से छोड़ाइए, सुग्रीव के ये वचन सुनकर, शिरी राम मुस्कुरा कर, सुग्रीव से कहने लगे, हे सुग्रीव, मेरे ये तीखे और चम-चमाते बाण, उस दुराचारी बाली के उप पर गिरेंगे, और वह जीवित नहीं रहेगा, मैं तुम्हारा उद्दार करूंगा, शिरी राम के हर्श और बल को बढ़ाने वाले वचन सुनकर, सुग्रीव उनका पूजन कर प्रशंसा करते हुए भूले, हे राम, आप कुर्द होने पर चम-चमाते पैने बाणों से समस लोकों को जला सकते हैं, किन्तु बाली का प्राक्रम और वीर्टा को सावधानी पूर्वक सुन लीजिए, फिर जो उची समझे, वही कीजिए, बाली सुड़े उदे होने के पूर्व, पश्चिम समुद्र से पूर्व समुद्र तक, और दक्षर समुद्र से उत्तर समुद समुद्र के किनारे तक घूम आता है, किन्तु इतनी दूर चल कर भी, वहे कभी नहीं ठकता, वहे प्राक्रमी बाली परवतों पर चड़, उनके बड़े-बड़े शिखरों को गैंत की तरह उचाल कर, हाथ में लपक लेता है, वनों के बड़े-बड़े विरिक्षों को समुद्र के निकट गया, वहे समुद्र की लहरों को रोक कर समुद्र से बोला कि मुझ से युद्ध करो, हे राजन, तब समुद्र ने उठकर उस दानव से कहा, कि मुझ में इतनी सामर्थ है नहीं, मैं तेरे साथ लड़ सकूं, किन्तु मैं तुझे उसके विश्य में बता हूं, जो तुझे से युद्ध कर सकता है, सुन, तपस्वियों की आश्रे स्थल और भगवान शंकर के ससूर, जो हिमवान नाम से प्रसिद्ध हैं, तु उनके निकट जा, वहे तुझे से लड़ सकते हैं, तब वहे दानव समुद्र को अपने से भैभीत हुआ जान, विशाल शिलाओं को उखाड उखाड कर भूमी पर पटक पड़े जोर से कर जा, तब सफेद बादल की तरहा सुन्दर और मनोहर आकार धारण कर, हिमाले अपने एक शिखर पर खड़ी होकर दुदुम्भी से बोला, हे दुदुम्भे, मुझे कस्ट देना उजित नहीं है, क्योंकि मैं तो रण कोशल में कुशल नहीं हूँ, मैं तो तपस्वियों का आश्रे स्थल मात्र हूँ, हिमवान के ये वचन सुन कर दुदुम्भी, क्रोट से बोला, यदि तुम मुझे से युद्ध करने में असमर्थ हो, तो तुम बतलाओ, मुझे से युद्ध करने यो कर सकता है, यदि तुम को युद्ध करने की अभिलाशा है, तो तुम शीग्र उसके पास जाओ, क्योंकि वह युद्ध शेत्र में बड़ा शूर वीर है, और उसे कोई भी परास्त नहीं कर सकता, हिमवान के ये वचन सुन दुदुम्भी क्रोध में भर कर, अति शीग्रता पूर्वक बाली की किश्किंदा नगरी में जा पहुँचा, नगरी की द्वार पर पहुँच कर, वह महाबली दुदुम्भी भयंकर शोर करता हुआ अभिमान में भर कर, द्वार पर लगे पेड़ों को उखाडने लगा, और अपने खोरों और सींगों से भूमी को खोदन लगा, अपने भावन में बैठा हुआ बाली, उसके शब्द को सुनकर सब स्त्रियों सहित बाहर चला आया, और दुदुम्भी से बोला, कि तू क्यों द्वार को नस्ट करता हुआ गरज रहा है, हे दुदुम्भी, मैं तुझे जानता हूँ, तो अपने प्राण बचा, ब तब मुझे भी पता चल जाएगा, कि तुझ में कितना बल है, यदि तू अभी युद्ध नहीं करना चाहता, तो कोई बात नहीं, मैं आज अपनी क्रोध को रोक लेता हूँ, कल सवेरे युद्ध होगा, हे वानर, आज की रात तुम और सुख भोग लो, जो कुछ तुम्ह दानपुन्य करना हो, सो वह भी कर लो, और जिन वानरों वो इस्ट वित्रों से भेट करनी है, वह भी कर लो, और अपनी किशकिंदा नगरी को भली भाती देख लो, और अपने सामांट किसी युग्य वानर को यह रज्य सौप दो, क्योंकि मैं तुम्हारा एहंकार दूर कर तुमको मार डालोंगा उस असुर के वचन सुनकर बाली ने क्रोध में भर कर अपनी समस्त स्त्रियों को विड़ा किया और मुस्कुरा कर धीरे-धीरे दुदुम्बी से कहा हे वी तु मुझे मतवाला मत जान ऐसा कहकर बाली युद्ध के लिए तब बाली ने उस पहाड जैसे आकार के दुदुम्बी के दौनों सिंग पकड़ कर उसे दूर फैक दिया दुदुम्बी को गिरा कर बाली सिही की भाती घोर गरजना करने लगा बाली ने उसे ऐसी जोर से पटका कि उसके कानों से रक्त बहने लगा तब सदैव जीतने की इच्छा रखने वाले और क्रोध में भरे हुए बाली और दुदंबी का घोर युद्ध होने लगा इंद्र तुल्ले प्रक्रमी बाली लात घूसों, जांगों, शिलाओं और व्रिक्षों से युद्ध करने लगा वानर और असूर की इसी युद्ध में बाली का बल बढ़ने लगा और असूर दुदंबी का बल शीन होने लगा जब दुदंबी का साहास बल धैदे और प्रक्रम धीमा पड़ गया तब बाली ने उठा कर उसे जमीन पर पठक दिया जमीन पर गिर कर दुदुम्बी मर गया तब बलवान बाली ने उस मृत दुदुम्बी को उठा कर एक योजन की दूरी तक फैंक दिया बाली ने जब उसे बड़ी जोड से फैंका तब उसके मुख से टपकता हुआ रक्त वायू की जोंकों से उड़कर महर्शी मतंग के आश्रम में जा गिरा मुनी रक्त की बूदों को देखकर अत्यंत क्रोधित हुए और कुछ देर तक वे सोचते रहे कि किस दुस्ट ने मेरे उपर रक्त का छड़काव किया है वह कौन दुरात्मा नीच और मूर्ख है इस परकार सोचते हुए जियों ही मुनी आश्रम से निकले तियों ही उन्हे एक परवत के आकार का भैसा जमीन पर मरा हुआ दिखाई पड़ा तब तो मतंग मुनी ने तपोवल से जान लिया कि यह सारी कर्तूद बाली की है अतहा यह जान उन्होंने भैसा फैकने वाले बाली को शाप दे दिया मेरे आश्रम को जिसनी रक्त की बूदों से तर कर दूशित कर दिया है वह इस आश्रम में नहीं आ पाएगा इस असुर की मृत दे फैक कर जिसनी मेरे आश्रम के व्रिक्ष तोड़े हैं वह यदि मेरे आश्रम में घुसा या इस आश्रम के चार कोस के घेरे के भीतर वह द यहां नहीं रहेंगे यदि वे यहां रहेंगे तो उन्हीं भी मैं अवश्य शाप दे दूंगा अतहा मेरी इस शाप को सुन उन्हें दूसरे स्थान पर चले जाना चाहिए क्योंकि मैं इस वन का पालन सदा कुत्र की भाति किया करता हूँ आज के दिन तक मेरे शाप की मर्यादा है सवेरा होते ही बाली की और के जिस किसी भी वानर को यहां देखूंगा तो उसे हजारों वर्ष तक पत्थर का होकर रहना पड़ेगा उस वन में रहने वाले सभी वानर मुनी के यह वचन सुन पाली के पास पहुँचे तब बाली बो और यह भी कहा कि आपको भी मतंग मुनी ने शाप दिया है उन वानरों के वचन सुनकर बाली महर्षी मतंग के पास गया और हाठ जोड़कर उन्हीं प्रसंद करने लगा प्रंतु महर्षी ने बाली की बातों पर कोई ध्यान नहीं दिया और उठकर अपने आश्रंग के भी से बाली रिश्य मुख परवत पर कभी नहीं आता यहां तक कि इस परवत की और देखता भी नहीं है बाली का इस वन में आना वर्जित है यह बात जान कर ही मैं मंत्रियों सहित इस वन में बिना भाय के वास करता हूं देखिए यही उस दुदुंबी की हड़ियों का पहाड के समान धेर लगा है जिसको बाली ने अपने प्राक्रम से उठा कर यहां फैका था हे राम मैंने यह बाली के बल का प्राक्रम का वर्णन किया है सो अब आप निशित करें कि बाली को युद्ध में किस प्रकार मार सकेंगे तब हस्ते हुए लक्ष्मन ने सुग्रीव से कहा कि शिरी राम जी ऐसा कौन सा काम करके तुमको दिखाएं जिसे से उनके द्वारा बाली के मारे जाने का तुमको विश्वास हो यह सुन सुग्रीव बोले कि यह साथ साल के व्रिक्ष जो सामने दिखाई पड़ते हैं इन में से एक एक को बाली अपने प्राक्रम से हिला कर बिना पत्ते का कर सकता है शिरी राम जी भी यदी एक ही बाण से इन में से एक भी साल के व्रिक्ष को काट डालें तो मैं इनका प्राक्रम देख बाली को मरा हुआ समझूंगा मृति दुदंबी की हड़ियों के धेर को एक पैर से यदी शिरी राम दो सो धनुष की दूरी पर फैंक दे तो मैं बाली को मरा समझूंग यह कहकर सुग्री लाला नेत्र कर और शन भर सोच कर फिर शिरी राम से बोले हेराम बाली स्वेम बड़ा शूरवीर और शूरवीरों का वद करनी वाला है उस बलवान वानर बाली को युद्ध में कोई पराजित नहीं कर सकता